नमस्कार स्टुडेंट्स आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है modular type of growth पिछले चैप्टर्स में हमने बढ़ा था कि जो एंजियो स्पर्म प्लांड होते हैं उनका जो बेसिक बोडी प्लांड क्या होता है उसके अंदर हमने अंजियो स्पर्म प्लांड के जो फ्लाउरिंग प्लांड होते हैं उनका रूट सिस्टम और सूट सिस्टम के बारे में बढ़ा था उसी के सिक्वेंस में हम आज बढ़ेंगे modular type of growth सबसे पहले तो यह देखते हैं कि जो growth है वो क्या होती है तो जो growth की definition हम कुछ इस प्रकार से दे सकते हैं कि growth है irreversible change in size size के अंदर होने वाला irreversible change है यानि कि वो change वापस reverse नहीं हो सकता है वो change जो है वो permanent होता है उसको वापस reverse नहीं किया जा सकता और जो change होता है वो organ की size में हो सकता है या organ के किसी part की size में हो सकता है और even individual cells जो होती है उसके अंदर भी growth होने से size बढ़ सकती है लेकिन character growth का यह होता है कि उसको वापस reverse नहीं किया जा सकता एक बार अगर growth हो गई तो irreversible होती है इसके अलावा जो growth होती है वो सभी living organisms होते हैं इनका characteristic feature होता है सभी living organisms के अंदर हमें growth देखने को मिलती है characteristic feature of all living organisms और जो growth है वो plant और animals दोनों के अंदर पाई जाती है बट थोड़ा समझ के अंदर difference होता है growth के अंदर plant की growth animal की growth से थोड़ा अलग होती है अब देखते हैं इसके अंदर की क्या difference होता है तो जो plant की growth की अगर हम बात करें तो वो localized होती है to certain regions यानि कुछ ऐसे area होते हैं plant के अंदर वहीं पर हमें growth देखने को मिलती है जैसे कि apical meristream, lateral meristream और intercalary meristream का जो area होता है वहीं पर हमें growth देखने को मिलती है इसलिए हम कहते हैं कि plant जो होते हैं उनके अंदर growth localized होती है लेकिन animal की बात करते हैं animals की तो उसके अंदर जो growth होती है वो diffused होती है यानि कि जो सभी parts होते है body care उन सभी के अंदर growth पाई जाती है जबकि plant के अंदर कुछ localized regions होते हैं वहीं पर growth पाई जाती है इसके अलवा जो second difference यह होता है कि जो plant होते हैं उनकी growth continuous होती रहती है throughout the life उनका जो life cycle होता है उसके अंदर continuous growth होती रहती है वो रूपती नहीं लेकिन animals के अंदर जो growth होती है वो definite period यानि कुछ निश्चित समय के लिए होती है वो सब्सक्राइब होती है जब तक कि जो species है वो अपना genetically determined size है जो size उनके अंदर genetically determined है उस size तक पहुंचने के बाद में animals के अंदर growth जो है वो रूप जाती है इस प्रकार plant की जो growth है वो animal की growth से different होती है अब हम बात करते हैं कि जो modular type of growth होती है वो root system में कैसी होती है और suit system के अंदर कैसी होती है कि जो higher plants होते है higher plants के अंदर जो मेरिस्टेम पाई जाती है वो चार प्रकार्थी होती है टैंक के मेरिस्टेम और जो फोर टाइब होता है मैरिस्टेम का वहिफ्यूज मेरिस्टेम और यह सभी मेरिस्टेम जो होती है वो plant की size और complexity के लिए responsible होती है यानि इन मेस्टैम की activity से ही प्लान्ट की साइस बढ़ती है और उनके इंदर complexity आती है सबसें पहले देखते हैं कि stand का जब शूट सिस्टम है उसके अंदर modular growth कैसे होती है तो पहले देखते हैं फर्स्ट को मॉड्यूलर को ग्रोथ कि इन सूट सिस्टम प्लांट की जो सूट सिस्टम है या जो मोडूलर ग्रोथ होती है प्लांट के अंदर उसकी तीन इस्ट्रक्श्रल यूनिट होती है जो मोडूलर ग्रोथ है उसकी थ्री इस्ट्रक्श्रल यूनिट होती है जिनके द्वारा मोडूलर ग्रोथ पाई जाती है थ्री इस्ट्रक् सेकंड यूनिट है मेटामर और थर्ड यूनिट होती है मोडूल इन तीन स्ट्रक्चर यूनिट से जो प्लांट का जो मोडूलर ग्रोथ है उसके अंदर हमें तेखने को मिलती है सबसे पहले हम बात करते हैं सेल की जैसा कि हम सभी को पता है सभी जो लिविंग अर्पिन्स होते हैं उनके जो बॉडी के अंदर जो सेल होती है वो स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होती है यह इस्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट ऑफ और लिविंग और निजन्स इसके अलावा जो पूरानी सेल्स है उनसे नई सेल्स का डेवलिप्मेंट होता है और यह जो सेल्स होती है वही आगे जाकर प्लानी की प्लांट इसका ऑगे जाकर के आग जो सेकिड्ली में एक इसका फ्रमिशन और ऑफ से होते हैं है इसकी जो स्टैकिन यूनिट है मेटामर है कि मेटामर जो होता है वह रिपीटिट्यू स्ट्रक्च्रल यूनिट है यान कि जब हम एक सूट सिस्टम के स्टैम या उसकी ब्रांचे की बात करते हैं तो उसने पहले इसके अंदर देखा था कि जो सूट सिस्टम होता है प्लांट का उसके अंदर जो स्टैम होता है या जो उसकी ब्रांचे होती है उसके अंदर नोट और इंटर नोट पाये जाते हैं जैसे कि यह नोट है यह भी एक नोट है और इन दो नोट के बीच वाला जो पार्ट है वह कहलाता है इंटर नोट जैसे कि यह नोट हो गया यह भी नोट है और जो दो नोट के बीच का यह जो पार्ट है यह हो गया इंटर नोट कि नोट जो होता है उसके उपर कई प्रकार के अपेंडिस रखते हैं जैसे ही एक इसके अंदर अपेंडेज होता है लीफ कि नोट के उपर लीफ पाई जाती है और जो लीफ एक्जिल होता है वहां से एक्जिलरी बड्ट का डेवलम्मेंट होता है यह होगी एक्जिलरी बड्ट और इसी एक्जिलरी बड्ट से आगी जाकर के जो इस स्टेम के उपर जो ब्रांचे लगती है उसका डेवलम्मेंट होता है तो जैसे कि इसमें हम देख रहे हैं कि नोट के उपर लीफ लग रही है और एक्जिलरी बड्ट लग रही है तो ये सारा पार्ट है वो के अमंटमर यूनिट का होता है जिसके हम कह सकते हैं कि एकमेंटमर यूनिट हुश्य है कि ए अगरा यूनिट होती है उसके अंदर कि एक मैटामर्य यूनिट के अंदर एक नोड होगा इंदर नोड होगा एक लीव होगी और लीव की एकजी शेन्देज से बजो रिकलते हैं तो यह सभी पार्ट बिलख रखेए मैटामर यूनिट का निर्मांद करते हैं कि एक मारा हुआ यूनिट है यह भी इन इसे प्रकार से कई सारी यूनिट पाई जाती है और कई सारी मेडामर यूनिट से आगी जाकर एक मोड्यूल का development होता है जो कि इसकी more complex unit है तो जो मेटामर यूनिट जो होती है कि उसके बारे में मैं डेनियल एक साइंटिस्ट थे मैं मैं डेनियल कि उन्होंने 1980 के अंदर बताया था कि जो मेटामर फोर्मेशन है वो ग्रोथ फेक्टर के दौरा कंट्रोल होता है कि मैं अगर्ण कि मैं अगर्ण जो यूनिट होती है अग्रूब फेक्टर के दौरा पंट्रूल होती है कि अग्रूड वाई यह होगी एक मेटामर यूनिट में तो हम कह सकते हैं कि जो मेटामर यूनिट होती है वो अगर्ण तर्णिस्ट और नोद इंचनों यूद्ध यूनिट के अंदर यह साड़े पार्ट पाए जरी मिल कर एक मेटामर यूनिट बनती है अब हम बात करते हैं इसकी थर्ड इस्ट्रक्च्यर यूनिट है मोड्यूल उसके बारे में अब कि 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 तो मोड्यूल जो होता है वह एक मोर कॉंप्लेक्स यूनिट होता है मोर कॉंप्लेक्स यूनिट है और यह जो है कि कंसिस्ट और कि लिपीटेड यूनिट्स आफ मेटा मेटामर की कई सारे जो यूनिट है वह आपस में मिलकर के मोड्यूल बनाती है इस प्रकार हमने बात किते एक मेटामरकी यूनिट होती हैawan तीमी अपस में एय्ड़ों होकर एट कर पर के एक मोर कॉंप्लेक्स यूनिट मोड्यूल का डवलयप्मेंट जिसे मोड्यूल का डवलयप्मेंट करती है Aj अब जो हम देखते हैं कि जो प्लांट का सूट वाला जो पार्ट होता है जो सूट सिस्टम होता है प्लांट का वो कंटिन्यूसली ग्रो करता है जैसे कि हैंने बात किती है जो ग्रोथ होती है प्लांट के इंसे कंटिन्यूस होती है तो जो प्लांट का सूट सिस्टम होता है करेगा क्योंकि इसके अंदर जो मेटामर की यूनिट है वो कंटिन्यूसली एड होती रहती है जिससे मॉट्यूल बनते हैं और कंटिन्यूस जो मॉट्यूल उसके अंदर एड होते रहते हैं तो कंटिन्यूस ग्रोथ होती है क्योंकि इसके अंदर जो मॉट्यूल से रहते हैं कि सूत शि्षम के अंदर मॉड्यृ एडरोते हैं इसके अंदर इसके अंदरं ऑन ग्रोथ पाहिए है लेकिन हम इक पर्टिंग्वूञ्डरे सूंट मोड्यूरे के बात करते हैं जो Оसको पर्टिंग्वलर फीस इस चैड़ोई होता है वह definite या determinate टाइप की growth होती है इसकी जो growth होती है वह determinate होती है यानि कि जो एक particular शूट module होता है वह एक सिमित growth प्राप करता है उसके अदर एक सिमित level तक ही growth होती है और यह growth कब terminate होती है जब जो शूट है उसके उपर influence का development हो जाता है या उसके उपर tendrils बनते हैं या जो शूट अपेक्स है उसका parent काइमेटाइजेशन हो जाता है तो जो growth है है शूट मोड्यूल की वह तर्मीनेटेडड और वाई इंफ्लोरिशेंस का डेवलेप्मेंट हो जाता है बाई डेवलेप्मेंट और इंफ्लोरिशेंस इसके अलावा टेंट्रील्स और थर्ड जो रिजन है वह है पैरेंट काइमेटाइजेशन पैरेंट काइमेटाइजेशन और शूट अपेक्स इन तीनों रिजन में से किसी भी रिजन के द्वारा जो शूट मोड्यूल है उसकी growth रुप जाते हैं या टर्मिनेट हो जाते हैं तो यह था प्लांट का जो सूट सिस्टम है उसके अंदर किस प्रकार से modular growth पाई जाती है इसके अंदर अब बात करते हैं कि जो सूट सिस्टम है उसके बाद में सूट सिस्टम के अंदर किस प्रकार से modular growth पाई जाती है मौड्यूलर ग्रोष इं रूट सिस्टम तो जो रूट होती है उसके अंदर भी modular characters पाई जाते हैं रूट के अंदर भी modular characters होते हैं जो कि यह में जो रूट का branching pattern है उसके अंदर देखने को मिलता है कि रूट का branching pattern होता है कि branching pattern का मतलब होता है जो रूट होता है उसके अंदर प्राइमरी रूट होती है उसके अलावा इसके अलावा जिसके अंदर फर्स्ट सेटिंड या जो हाई ओडर की lateral roots पी उसके अंदर पाई जाती है तो एक्जाम्पल अगर हम देखें रूट के जो modules होते हैं तो उसके अंदर प्राइमरी रूट कि प्राइमरी रूट कि इसके अलावा जिसके अंदर की फर्स्ट स्टिंड या हाई रोडर की lateral roots को हो सकती है तो यह जो होते हैं यह रूट का modules होते हैं रूट के modules होते हैं जिन से जो है रूट सिस्टम का development होता है इनी रूट मोड्यूल से जिनके द्वारा जो कम्प्रीट सिस्टम का development होता है इसके अलावा और भी कुछ रूट होती है जैसे की aerial roots root spines इसके अलावा जो न्यूमेटाफोर्स होते हैं जिनको रैस्पिरेट्री रूट्स भी का जाता है क्योंकि यह मैंग्रूव वेटिटेशन के अंदर जो गेसियस एक्सचेंज के अंदर हेल्प करता है तो इस प्रकार की जो रूट्स होते हैं यह भी मोड्यूल का इक पार्ट होते हैं यह भी एक प्रकार के मोड्यूल होते हैं कि एरियल रूट्स रूट्स इस्पाइल्स और डियू मेटाफोर जिससे कि डिस्टिंक्ट कि पार्ट ओफ कि रूट्स सिस्टम का डेवलेप्मेंट होता है यहानि कि इन सभी जो रूट्स से उनसे इसे भी मोड्यूल बनते हैं और जो कि आगे जागर के जो रूट्स है उसको अलग-अलग पार्ट के अंदर पाए जाते हैं यह सभी पार्ट भी जो रूट्स के ही पार्ट होते हैं जो कि मोड्यूल्स के रूप में पाए जाते हैं यह था मोड्यूलर सिस्टम इन रूट् जिसके अंदर हमने सूट सिस्टम के मोडियूलर ग्रोथ की बात की और जो रूट सिस्टम के अंदर मोडियूलर ग्रोथ पाए जाती है उसके बारे के बात की थेंक्यू